हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने इस YouTube channel Saraswati Commerce Academy में। तो आज हम करने वाले हैं क्लास प्लस वन की Business Studies का चैप्टर नंबर 24, जिसका नेम है retailtrade meaning and types. हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ये जो चैप्टर है वो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है और अभी तक जो है हम अपने ट्वेंटी थर्ड तक जो चैप्टर है वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको उनका लिंक चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे क्लास प्लस वन की बिजनेस प्लेलिस्ट के नाम से लिंक क्रिएट है वहाँ पे, ठीक है। तो आप वहाँ पे कोई भी टॉपिक जो इजीली समझ सकते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो चैप्टर में बात करेंगे retailtrade की। अब retailtrade क्या होता है हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, आपको पता होगा कि जहाँ पे सामान बनता है, जो सामान बनाता है उसको क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर, या फिर हम उसको कहते हैं मैन्युफैक्चरर। फिर उसके बाद जो बल्क में जो काफ़ी सारा सामान खरीद के लेके जाता है वो होता है हमारा होलसेलर, ठीक है। फिर होलसेलर के बाद होलसेलर किसको सामान आगे बेचता है, रिटेलर को। रिटेलर आगे किसको बेचता है, कस्टमर को। तो ये सब प्रोसेस तो आपको पता ही होगी, तो चेन ऑफ मार्केट है, छोटी क्लासेस में भी आ जाता है। अब retailtrade क्या होता है कि अब retailtrade में क्या है कि अब ये माल खरीद के जो रिटेलर है, रिटेलर से आगे सामान किसकी तरफ जाता है, हमारे कस्टमर की तरफ जाता है, ठीक है। अब रिटेलर से ये सामान जो है वो कहाँ पे जाएगा, कस्टमर की तरफ, ये कस्टमर को ये सामान बेच देता है। तो इस तरीके से ये जो प्रोसेस है वो चलती है। होलसेलर से ये क्वांटिटी में सामान खरीद लेता है जितनी इसको चाहिए, फिर आगे फर्दर ये बेच देता है हमारे कस्टमर्स को, ठीक है। नेक्स्ट है इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है, ये क्या काम करता है रिटेलर, बिल्कुल लास्ट लिंक होता है ये इंटरमीडिएरीज में। अब देखो इंटरमीडिएरीज कौन कौन से होते हैं जो बीच में काम में आते हैं। अब जैसे कि होलसेलर है, रिटेलर है, अब प्रोड्यूसर के बाद सीधा अब ये किसमें लास्ट लिंक है ना ये, ठीक है, क्योंकि बीच में तो क्या होता है होलसेलर, तो ये तो लास्ट नंबर पे ही है, तो ये लास्ट लिंक है, ठीक है। नेक्स्ट है it buys good from the wholesaler and deliver them to the customer. अब ये देखो, अब ये सामान कहाँ से खरीदता है, होलसेलर से खरीदेगा और बेच किसको देगा, कस्टमर को बेच देगा। इसको ज्यादा कैपिटल की जरूरत नहीं होती क्योंकि थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सामान खरीदता है, आगे बेचता है कस्टमर को, वहां से इसके पास पैसे आ जाते हैं, तो कम कैपिटल की इसको जरूरत होती है। और देखो जैसे कि मैंने आपको होलसेल में बताया था कि होलसेलर जो है वो ज्यादा डेकोरेशन नहीं करता अपनी शॉप्स पे, लेकिन इसको रिटेलर को अपनी शॉप्स पे ज्यादा डेकोरेशन करनी पड़ती है। नेक्स्ट है it maintains personal contact with the customer. इसका कस्टमर के साथ डायरेक्ट कॉन्टेक्ट होता है, पर्सनली अच्छे तरीके से जानता है। जैसे आपके आसपास जितनी भी दुकानें हैं, अगर आप उसे रेगुलर बेसिस पे सामान खरीदने लग जाओ तो आपको जानने लग जाएगा, इसी तरीके से ये होता है। नेक्स्ट है सर्विस और यूटिलिटी ऑफ रिटेलर। अभी क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है, होलसेलर को क्या सर्विसेज देता है, टू प्रोवाइड नेसेसरी इंफॉर्मेशन। अब देखो इसका तो होलसेलर का तो कस्टमर के साथ कोई कॉन्टेक्ट नहीं होता। अब ये होलसेलर को क्यों क्या देगा, होलसेलर को ये अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा कि कस्टमर की क्या डिमांड्स है, क्योंकि कस्टमर जो भी डिमांड करते हैं वो किसको करेंगे, रिटेलर्स को। फिर रिटेलर्स आगे वो इंफॉर्मेशन किसको देगा, होलसेलर को। तो होलसेलर को इसमें इंफॉर्मेशन मिल जाती है।
टू क्रिएट डिमांड। अब ये क्रिएट करता है डिमांड को। अब देखो अगर होलसेलर इसको बताता है ना कि हाँ भाई आपकी ये ये मतलब चीज़ें हैं, ये भी चीज़ें नई आ गई हैं मार्केट में अवेलेबल है, तो आगे ये किसको बताएगा, कस्टमर को कि हाँ भाई अगर आप इस चीज़ को यूज़ करोगे तो आपके लिए ये बेनिफिट है। तो वो मतलब एनकरेज करता है कि आप ये सामान खरीदो, तो डिमांड, डिमांड को क्रिएट करता है। किसके लिए, होलसेलर के लिए। नेक्स्ट है हेल्प इन डिस्ट्रीब्यूशन। अब वैसे तो आप देखो होलसेलर से ये डिस्ट्रीब्यूशन अगर कस्टमर के पास करने लग जाए तो कस्टमर तो, अ, काफ़ी अलग अलग जगह पे होते हैं। अब ये, अब ये क्या करते हैं, कुछ थोड़ी ही जगह पे बस रिटेलर को ये सामान पकड़ाए आते हैं और फिर आगे रिटेलर क्या करते हैं, रिटेलर अपने आप आगे फर्दर कस्टमर को बेच देते हैं। नेक्स्ट है लोकल एडवर्टीजमेंट। वैसे तो बड़े लेवल पे एडवर्टीजमेंट कौन करता है, कौन करेगा, होलसेलर। लेकिन अब ये है ना कि हाँ भी कस्टमर को बताना है कि ये भी सामान मार्केट में अवेलेबल है, तो उसके लिए ये फैसिलिटी देता है, लोकल लेवल पे एडवर्टीजमेंट कर देता है। नेक्स्ट है no need to meet customer. अब इसको होलसेलर जो है उसको कस्टमर से मिलने की जरूरत नहीं है, सारी रिक्वायरमेंट कौन पूरा कर देता है, ये रिटेलर खुद ही पूरी कर देता है। ठीक है। नेक्स्ट है सर्विसेज टुवर्ड्स कंज्यूमर। अब ये जो retailtrader है वो कस्टमर को या कंज्यूमर को क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है, supply of goods according to demand. जो भी सप्लायर मतलब जो भी कस्टमर जो है वो चाहते हैं, जिस भी तरीके के गुड्स चाहते हैं, अलग-अलग कस्टमर होते हैं, अलग-अलग गुड्स की रिक्वायरमेंट करते हैं, वो उनको जरूरत होती है अलग-अलग गुड्स की, तो जिसकी जो नीड है उसके अकॉर्डिंग वो गुड्स जो उनको सप्लाई कर देता है। नेक्स्ट है facilities of purchase on credit. अब देखो जो आपके साथ जो आपका retailtrader होता है, जो आपके आसपास होता है, वैसे तो जनरली वो क्या करता है कि हाँ भाई, आ, मतलब नकद में ही सामान खरीदता बेचता है, इस तरीके से वो डीलिंग करता है। लेकिन कई बार क्या है कि आपके पास मान लो पैसे नहीं है तो वो कह देते हैं कि कोई बात नहीं बाद में दे जाना, तो क्रेडिट पे भी वो सामान कई बार फैसिलिटी दे देता है। होम डिलीवरी ऑफ गुड्स, अब कई बार तो कुछ किराने, अ, की दुकानें होती हैं जो वो इसी तरीके से होती हैं जो आपके आसपास होती हैं कि हाँ भी कोई बात नहीं कि आपकी फ्री डिलीवरी भी हो जाएगी गुड्स की, जो आपने सामान खरीदा वो आप ये रख जाओ, आपके घर ही सामान जो है वो एक बंदा आएगा वो आपके घर वो सामान पकड़ा जाएगा। ठीक है, तो होम डिलीवरी होने लग गई है। सप्लाई ऑफ फ्रेश गुड्स, अब जैसे कि पेरिशेबल आइटम्स जो होती है वो प्रोवाइड करता है, जैसे फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, वो वहाँ पे इजिली मिल जाती है। Next stocks, stocks of goods of every season, हर तरीके का गुड्स जो है वो हर सीजन का वो वहाँ पे मिलता है। जैसे कपड़े की दुकान है, अब गर्मी के मौसम में वो गर्मी वाले कपड़े दिखाएगा, सर्दी के मौसम में सर्दी वाले दिखाएगा, यानी कि जैसा मौसम हो उसी के अकॉर्डिंग वो प्रोडक्ट दिखाएगा, हर सीजन के अकॉर्डिंग वैसा ही वो सामान आपको मिल जाता है। कुछ ना कुछ आपको फ्री सर्विसेज भी वहाँ पे मिल जाती है। और अगर आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें हो ना देखने के लिए कि हाँ भाई ये भी चीज़ की ज़रूरत है, ये भी है, सेम चीज़ें हैं, सेम यूज़ होता है, तो आप कंफ्यूजन में आ जाते हो। तो ये आपकी हेल्प करता है कि हाँ भाई ये वाला सामान खरीद लो, तो उसमें ये आपको एडवाइस देता है कि ये वाला आपके लिए बेस्ट रहेगा।
नेक्स्ट है इंक्रीजिंग कस्टमर नॉलेज, कस्टमर की नॉलेज बढ़ाता है कि हाँ भाई इस तरीके के प्रोडक्ट का यूज ये हो सकता है। नेक्स्ट और लास्ट है क्लोज रिलेशन विद कस्टमर। अब ये कस्टमर के साथ इनका काफी अच्छा रिलेशनशिप होता है। कस्टमर जो कहते हैं कि हाँ भाई हमें इन चीजों की जरूरत है, तो ये आगे उनकी नीड्स जो है वो आगे किसको बता देगा, होलसेलर। होलसेलर आगे उसको प्रोडक्शन जहाँ पे होता है, जो प्रोड्यूसर होता है उसको वो चीज बता देता है कि कस्टमर को इस तरीके के गुड्स चाहिए तो उसको अवेलेबल करवाओ। तो इनका काफी अच्छा रिलेशनशिप होता है। अब इसके बाद है टाइप्स ऑफ रिटेलर, अभी हम उसको डिस्कस करेंगे, तो उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास type of retailers. Type of retailers में कितने टाइप्स के रिटेलर्स होते हैं। अब फर्स्ट है इंटीनेरेंट्स रिटेलर्स और सेकंड है फिक्स्ड शॉप। अब ये वाले जो रिटेलर्स होते हैं ना, इनका कोई आ, मतलब कोई स्पेसिफिक सेलिंग पॉइंट नहीं होता कि यहाँ पे जाके इनको भाई कोई इनकी बढ़िया दुकान होगी, यहाँ पे जाके इनको सेल करना है। इनका कोई फिक्स सेलिंग प्लेस होता ही नहीं है, ठीक है। और इसकी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो करनी बहुत आसान है और इसके अंदर कम कैपिटल की ज़रूरत होती है और कैश में ज़्यादातर सेल्स होती है और जो कस्टमर के साथ काफ़ी अच्छा कॉन्टेक्ट इनका होता है, ठीक है, इन रिटेलर्स का। अब ये जो रिटेलर्स होते हैं आगे इसके फर्दर बता रखे हैं टाइप्स, hawkers एंड paddlers. अब आपने देखा होगा कि आपके गली मोहल्ले मोहल्ले में भी कोई सामान बेचने आते होंगे अपने ठेले लेके, ठीक है, वो फल सब्जियां वगैरह ये सब सामान बेचते होंगे, तो वो सब इस कैटेगरी में आते हैं। cheapjacks का मतलब ये क्या होता है कि खाली जगह जो होता है वो रेंट पे ले लेते हैं ये, और वहां पे अपना आ, मतलब एक ट्रेड फेयर कह लो कि अपना सामान वहां पे फिर वो बेचते हैं, अपना ट्रेड फेयर सा लगा लेते हैं, वहां पे अपना सामान जो है भेज देते हैं। जैसे कई बार जो है किसी शहरों में सर्दियों के दिनों में क्या होता है कि ये जो आ, मतलब जो वुलन गारमेंट्स होते हैं वहां पे ये खाली सा स्पेस लेके वहां पे अपनी गुड्स वगैरह जो है वो सेल करते हैं। नेक्स्ट है पेमेंट ट्रेडर्स। पेमेंट ट्रेडर्स भी इसी तरीके के होते हैं जो फुटपाथ वगैरह पे अपना सामान बेच लेते हैं, जो आते जाते लोग हैं वो वहां से कुछ ना कुछ सामान खरीद लेते हैं। नेक्स्ट है weeklymarket ट्रेडर्स। इसको जो weeklymarket यानी कि जो बड़े बड़े शहरों में weeklymarkets लगते हैं, यानी कि हफ्ते में एक बार मार्केट लगती है, वहां पे कम दामों में जो है सामान मिल जाता है। नेक्स्ट है इसका फिक्स्ड शॉप का। फिक्स्ड शॉप्स में स्मॉल स्केल इसमें आती है आपकी रिटेलर्स। फिक्स्ड शॉप में स्मॉल स्केल के अंडर क्या है, generalstore. generalstore में आपका जनरली सारा सामान मिल ही जाता है जो आप डेली बेसिस पे यूज करते हो। कस्टमर के साथ इसमें शॉपकीपर का अच्छा कॉन्टैक्ट हो जाता है। अगर किसी को उधार माल में कोई चीज चाहिए तो वो भी आपको वो फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करते हैं वो। और जो आप जनरल जो आप घर में चीजें यूज करते हो डेली बेसिस पे, जैसे टूथपेस्ट है, कोई आ, साबुन है, कुछ भी है, व्हाटएवर जो भी है, मतलब जो डेली बेसिस पे आप जिस सामान को यूज करते हो वो आपको यहाँ से इजिली मिल जाता है। नेक्स्ट है singleproductline. singleproductline में क्या है कि आप एक ही तरीके का प्रोडक्ट बेच रहे हो। अगर मान लो आप चिल्ड्रन गारमेंट्स की कोई आपकी दुकान है तो आप चिल्ड्रन से रिलेटेड जितने भी मतलब जितने भी आ, मतलब गारमेंट्स है वो आप सारे के सारे दिखाओगे आप वहां पे, ठीक है। अगर आपकी दुकान कोई ऐसी है कि जिसके अंदर आप रिलीजियस बुक्स बेच रहे हो, तो जितने भी आपके रिलीजियस बुक्स हैं वो सारी की सारी आपके पास अवेलेबल होंगी। नेक्स्ट है singlelinestore. Singlelinestore का मतलब क्या है कि जो आप गुड्स बना रहे हो उस जैसे आप बहुत सारी गुड्स बनाओगे। अब जैसे कि किस तरीके से आप इसको एग्जांपल के साथ समझिए, जैसे अगर आप रेडीमेड गारमेंट्स बना रहे हो, ठीक है, काम तो आपका क्या है रेडीमेड गारमेंट्स का, तो रेडीमेड गारमेंट्स की अगर आपकी शॉप है तो आप वुमेन्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, चिल्ड्रंस के लिए भी, ओल्ड एज पीपल के लिए भी, सभी के लिए आप इसके अंदर कपड़े जो है वो आप बनाओगे। तो इस तरीके से इसमें singlelinestore में बताया गया है। woodenstalls, woodenstalls लगाई जाती है, जैसे आपने ये चाय की दुकानें देखी होंगी छोटी-छोटी, कहीं पर भी ये बना लेते हैं वुडन स्टॉल बना के, तो ये छोटी-मोटी दुकानें जो हैं वो इस कैटेगरी के अंदर आती है। नेक्स्ट है, अ, इंफीरियर गुड शॉप्स। इंफीरियर यानी कि जिसमें घटिया क्वालिटी का माल मिलता है, गरीब लोग जो है इसमें से ज़्यादातर सामान जो है वो खरीदते हैं और जिनके पास कम इनकम होते हैं वो भी इसमें से सामान जो है खरीद लेते हैं और इसके अंदर घटिया क्वालिटी का माल जो है वो मिलता है। तो fixedshops में स्मॉल स्केल तो हो गया। नेक्स्ट है large scale retailers. Large scale retailers में काफी सारे पॉइंट्स हैं, फिलहाल हम अभी कर रहे हैं डिपार्टमेंटल स्टोर। डिपार्टमेंटल स्टोर में क्या होता है कि आपके पास एक बहुत बड़ी बिल्डिंग होती है, उसके अंदर आप अलग-अलग जो है डिपार्टमेंट्स बना देते हो, फिर आप उसके अंदर हर डिपार्टमेंट में अलग-अलग गुड्स की जो सप्लाई की जाती है, अलग-अलग गुड्स बेचे जाते हैं। A big store engaged in the retailtrade of wide variety of articles under the same roof, यानी कि एक ही छत के नीचे आप अलग-अलग आर्टिकल्स को सेल करते हो। इसकी एस्टेब्लिशमेंट किस तरीके से होती है, लोकेशन ऐसी जगह पे होनी चाहिए जहाँ पे अच्छे खासे कस्टमर हो, शहर के बीचों बीच हो सके तो वहां पे करना चाहिए। नेक्स्ट है फैसिलिटीज। फैसिलिटीज अपने कस्टमर को गुड्स जो प्रोवाइड करा रहे हो वो तो आप करवा ही रहे हो, साथ में आपको दूसरी फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करानी चाहिए। नेक्स्ट है डेकोरेशन, इसकी अच्छी होनी चाहिए ताकि कस्टमर अट्रैक्ट हो। अपॉइंटमेंट ऑफ एम्प्लॉइज, अब इसमें एम्प्लॉइज जो है वो अच्छे मतलब स्किल्स वाले होने चाहिए, जिनको अच्छा पता हो, अच्छे तरीके से कस्टमर के साथ जो बात कर सके, तो इस तरीके के इनको एम्प्लॉइज जो है वहां पे रिक्रूट करने चाहिए। Advantages, economies of large scale business, यानी कि इसमें बड़े लेवल पे प्रोडक्शन होता है, बड़े लेवल पे प्रोडक्शन होने से लार्ज स्केल की जो बचते हैं वो इनको मिलती है। सेंट्रल लोकेशन, शहर के बीचों बीच, ये मतलब इसकी लोकेशन होनी चाहिए, अगर ये शहर के बीचों बीच होगा तो ज्यादातर कस्टमर वहां पे आसानी से आ जा सकते हैं। इजी एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट करना इसमें बहुत आसान है और कई बार तो ये होम डिलीवरी भी कर देते हैं गुड्स की, कि आप इतना घर चलिए और आपकी जो गुड्स है वो आपके घर पे ही आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट है शॉपिंग फैसिलिटी, हर तरीके का माल इसके अंदर आपको मिल जाता है। डिसएडवांटेजेस, आपको डिपार्टमेंटल स्टोर बनाने के लिए एक बिल्डिंग बनाओगे, उसके अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट सेट करोगे, अलग अलग एम्प्लॉइज को बुलाओगे, तो उसके अंदर आपका बहुत खर्चा आ जाता है। अवे फ्रॉम ऑर्डिनरी कस्टमर, जो सिंपल सीधे साधे जो कस्टमर होते हैं उनसे मतलब उनसे दूर रहता है ये। क्यों? अब ये जो है बिल्कुल अमीर कस्टमर पे ही ज्यादा ध्यान जो है वो फोकस किया जाता है, सीधे साधे कस्टमर की तरफ तो ये देखते भी नहीं है। नेक्स्ट है लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटीज, उधार में कोई सामान नहीं बेचा जाता। सोशल डिस्क्रिमिनेशन, अमीर गरीब में काफी फर्क करते हैं, अमीर लोगों पे ज्यादा ध्यान फोकस करते हैं, जो गरीब अगर चला भी जाए सामान खरीदने के लिए उसकी तरफ तो ध्यान ही नहीं देते। कॉस्टली गुड्स, यहाँ पे बहुत महंगी गुड्स जो है वो होती हैं, ठीक है। तो अभी आप फटाफट से इतने का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी हम सुपरमार्केट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास supermarkets. अब supermarkets में क्या होता है, supermarkets जो है अब ये लार्ज स्केल पे आते हैं, लार्ज स्केल रिटेलर्स इसके अंदर आते हैं। अब इसमें क्या होता है कि बड़े लेवल पे ये सुपरमार्केट आपकी होती है, ठीक है। जो बाकी बिजनेस, मतलब जो भी बिजनेस करते हैं उससे थोड़ा बड़े लेवल पे ये supermarkets होती है। बड़े लेवल पे इसमें रिटेलर्स आते हैं और इसके अंदर ये जो है हर तरीके का सामान रखते हैं जो भी कंज्यूमर्स चाहते हैं। इसमें फूड्स और ग्रोसरी से रिलेटेड सारा सामान आपको वहां पे अवेलेबल हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है कि अब इसकी फीचर्स देखो फटाफट से। प्राइजेस आर रिलेटिवली लो, बाकी जगह से प्राइजेस जो है इसके थोड़े ठीक ठाक होते हैं, कम ही होते हैं। They are mostly found in big cities. Supermarkets थोड़ी बड़ी बड़ी शहरों में पाए जाते हैं। सेल्स आर कैश, यानी कि जितनी भी सेल्स होती हैं सेल्स आर इन कैश। अभी जो सेल्स होती है वो किस में होती है, कैश में ही होती है। It has a facility of free choices of goods. वहां पे जैसे कि सारा सामान जो है ओपन ही आपको दिखाई देता है, तो वहां से आप कोई भी सामान जो है चूज कर सकते हो जो भी आपको पसंद हो। Special attention is given, given to packing, यानी कि पैकिंग जो है वो बड़े अच्छे तरीके से की जाती है, ताकि अगर देखो पैकिंग अच्छी होगी तभी तो कोई किसी प्रोडक्ट को खरीदेगा, ठीक है। कई बार तो क्या होता है कि हमें उसकी प्रोडक्ट की जरूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी हम उसकी पैकिंग को देख के वो गुड्स जो है वो खरीद लेते हैं। नेक्स्ट इसकी मेरिट्स क्या है, यानी कि इसकी एडवांटेजेस क्या है। एक्सट्रीम कन्वीनियंस ऑफ चॉइस, यानी कि चॉइस करने में हमें बहुत आसानी रहती है। Due to availability of more item at one place more sales take place. अब देखो एक से ज्यादा चीज हमें वहां पे अवेलेबल हो जाती है। हम चीज तो खरीदने जाते हैं एक, ठीक है, खरीद के चार ले आते हैं, क्यों? क्योंकि हमें और भी सामान लगता है कि हाँ भी ये हमारी जरूरत का है, अब हमें दिखेगा तो हम खरीदेंगे ही। No need to bargain as every item is packed and rates are marked on it. अब ये नहीं है कि अब देखो जैसे गलियों में अगर आप सब्जी खरीदने वाले को देखते हो कि हाँ भी सब्जी खरीदने के लिए लेडीज जैसे खड़ी होती है, वो क्या करती है, बार्गेनिंग करनी स्टार्ट कर देती है। कोई शॉप पे चली जाए वहां पे करनी स्टार्ट कर देती है कि नहीं इतने का नहीं इतने का प्रोडक्ट लगाओ। तो वहां पे क्या होता है, कोई बार्गेनिंग करता ही नहीं है। क्यों नहीं करता? इसलिए नहीं करता क्योंकि वहां पे पहले ही उस पर लिखा होता है कि प्राइस इतने का है। नेक्स्ट है due to large scale purchases they get the goods at a cheaper rate. अब देखो कि सुपरमार्केट में ना बहुत सारा प्रोडक्शन हुआ होता है, ठीक है, बहुत सारे लेवल पे supermarkets में सामान जाता है तो बहुत बड़ा प्रोडक्शन भी हुआ होगा, तो जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा उतनी ही ज्यादा क्या होंगी, उतनी ही ज्यादा आपका प्राइस जो है वो आपको ठीक मिलेगा। नेक्स्ट है डीमेरिट्स क्या है, requires a lot of capital, बहुत ज्यादा कैपिटल की जरूरत है। नेक्स्ट है लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी, यहाँ पे उधार में सामान नहीं मिलता। नेक्स्ट है अनसुटेबल फॉर हैवी ऑब्जेक्ट, बड़ा बड़ा सामान यहाँ पे नहीं मिलता कि बहुत भारी सामान अगर आप लेना चाहो तो वो नहीं मिलता। फूड और ग्रोसरी रिलेटेड आइटम्स यहाँ पे ज्यादातर मिलती है और ज्यादा भारी भरकम सामान या ज्यादा नई टेक्नोलॉजी वाला सामान यहाँ पे अवेलेबल नहीं होता। नेक्स्ट है malls. malls के बारे में तो आपको पता ही होगा कि malls क्या होते हैं। वहां पे आपको हर किस्म की सामान मिल जाता है और भी आपको काफ़ी सारी वहाँ पे फैसिलिटीज मिलती है। ये इसके फीचर्स में क्या है, सबसे पहले बिग साइज retailshops है, इसमें लार्ज स्केल में ही आता है, ठीक है। स्मॉल स्केल्स का भी मैंने आपको बताया था और लार्ज में ये सब आता है। मॉल मॉल हो गया, सुपरमार्केट हो गया, डिपार्टमेंटल स्टोर्स हो गए, ये सब। मल्टीपल सर्विसेज, एक ही मॉल में काफी तरीके की सर्विसेज आपको देखने को मिलती है। ऑनरशिप क्या होती है, ऑनरशिप अलग अलग पर्सन्स की होती है वहां पे। सेंट्रली लोकेटेड जो मॉल है आपका वो कहाँ होगा, ऐसी जगह पे होगा कि जहां पे कस्टमर अच्छी मतलब अच्छे खासे संख्या में आ सके। लार्ज स्केल एडवर्टाइजमेंट, काफी एडवर्टाइजमेंट दी जाती है कि यहाँ पे मॉल खुला है, यहाँ पे ये ये सर्विसेज दी जाती हैं। नेक्स्ट है न्यूमेरियस गुड्स, जो मर्जी तरीके की चाहो वहाँ पे आपको गुड्स मिल जाएंगी। आपको वहाँ पे अगर आप किसी के क्लॉथ भी लेने जाते हो तो वो आपको पूरी फैमिली के क्लॉथ वहाँ पे इजीली अवेलेबल हो जाएंगे, आपको जगह जगह जाने की जरूरत नहीं है। और भी काफ़ी तरीके की जो सर्विसेज है वो वहाँ पे मिल जाती है। काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट इसमें करनी पड़ती है। एडवांटेजेस, ईजी सिलेक्शन, एक ही जगह पे आपको काफ़ी सारी वेराइटी दिखा देते हैं तो आप आसानी से छांट सकते हो कि कौन सी चीज़ चाहिए। ईजी शॉपिंग, शॉपिंग करना आसान है। कैश में सेल होती है, आप ये थोड़ी कहोगे कि यहाँ पे उधार कर ले अगली बार आएंगे जब दे देंगे, ऐसा तो नहीं होता ना, आपको एक ही साथ में पेमेंट करनी पड़ती है। मल्टीपल सर्विसेज, वहाँ पे मॉल में देख लो आप कितने तरीके की सर्विसेज दी जाती है, सभी तरीके की सर्विसेज आपको मॉल में, रेस्टोरेंट वगैरह की भी, और अगर आपको कोई सामान लेना है शूज़ की भी, क्लोथ्स की भी, आपको जो चीज़ चाहिए वो आपको वहाँ पे मिल जाती है। डिसएडवांटेजेस, मोर रनिंग कॉस्ट, चलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा खर्चा आता है, हमें अच्छे एम्प्लॉयज़ रखने पड़ते हैं, उनको भी तो अच्छी सैलरी देनी पड़ती है। नेक्स्ट है हाई प्राइजेस। अब malls में जितने भी गुड्स होती हैं हाई प्राइजेस वाले, क्योंकि ब्रांडेड चीज़ें वहाँ पे ज़्यादातर मिलती हैं। ह्यूज कैपिटल इन्वेस्टमेंट, ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत होती है, डिफिकल्ट रनिंग। अब देखो एक ही मतलब एक ही तरीके का जो प्रोडक्ट है वो आपको काफ़ी सारी दुकानों पे मिलेगा, तो वहाँ पे कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा होता है, तो कॉम्पिटिटर ज़्यादा होने की वजह से थोड़ा बिजनेस चलाना वहाँ पे मुश्किल है। नेक्स्ट है चेन स्टोर और मल्टीपल शॉप्स। चेन स्टोर को मल्टीपल शॉप्स भी कहा जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि ये multiple shop consist of a number of similar shops owned by a single business firm, कि यानी कि एक पर्सन की क्या होता है, अलग अलग उसने अपनी मल्टीपल फर्म्स चलाई होती है, अलग अलग उसने सिमिलर तरीके की उसने शॉप्स वहां पे चलाई होती है। नंबर ऑफ सिमिलर शॉप्स, बहुत सारी शॉप्स होती हैं और वो चलाई किसने होती है, एक सिंगल बिजनेस फर्म ने वो वाली शॉप्स जो है वो चलाई होती है। अभी हम इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज डिस्कस करने वाले हैं और, और भी थोड़ा सा चैप्टर रहता है वो डिस्कस करेंगे, इससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मल्टीपल शॉप्स की क्या क्या किस तरीके से एस्टेब्लिशमेंट की जाती है। अब देखिए जो मल्टीपल शॉप्स है, मल्टीपल शॉप्स का भी अभी हमने मतलब पढ़ा ना कि क्या होता है कि एक ही ओनर के अंदर सारा कंट्रोल होता है, उसने ही अपने काफी सारी दुकानें बनाई होती है, काफी सारी शॉप्स बनाई होती है। अब देखो इसकी जो लोकेशन है वो क्या होनी चाहिए, ठीक होनी चाहिए, ऐसी जगह नहीं होना चाहिए कि वहां पे वीरान जंगल हो और कुछ भी ना हो, ठीक है। मतलब इसकी लोकेशन ठीक ठाक जगह पे होनी चाहिए कि जहाँ पे सारे कस्टमर जो है आसानी से पहुंच सके मार्केट में, यानी कि कहीं ऐसी जगह हो कि वहां पे मतलब लोगों को पता भी चले कि हाँ भाई यहाँ पे किसी चीज की शॉप है। नेक्स्ट है सुटेबल बिल्डिंग। अब आपको पता होगा कि अब यहाँ पे एक ही पर्सन की ओनरशिप होती है और इस केस में क्या होता है कि सभी की बाहर से लुक भी ना एक जैसी होती है, ठीक है। अब जितनी भी वहां पे शॉप्स खोली जाती है अलग-अलग शहरों में, तो सारों की मतलब अगर हम बाहर से देखें ना तो बाहर से एक ही तरीके की बिल्डिंग दिखाई देती है, ठीक है। उसकी डिजाइनिंग एक ही तरीके से होती है, सब कुछ एक ही तरीके से होता है। जैसे बाटा शूज का हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, जो बाटा शॉप्स होती है वो एक ही तरीके के मतलब वहां पे जो आपका इंडोर और आउटडोर जो है वो एक ही तरीके का डिजाइन वहां पे होता है। नेक्स्ट है इंटरनल लोकेशन। अब आपको इंटरनल लोकेशन का भी ध्यान रखना चाहिए, बढ़िया फर्नीचर का यूज करना चाहिए, अच्छे से मतलब सारा सामान अच्छे ढंग से मेंटेन करके रखना चाहिए। नेक्स्ट है सिंगल प्राइस सिस्टम। अब चाहे आप कहीं से भी वो सामान खरीद लो, वो आपको एक ही प्राइस पे मिलेगा। ये नहीं है कि आप यहाँ से खरीद रहे हो आपको कुछ और मतलब उस पर प्राइस पे मिलेगा, कहीं और से खरीद रहे हो किसी और से, नहीं, सभी का एक ही प्राइस होगा, तो बार्गेनिंग करने की तो जरूरत है ही नहीं है। मेरिट्स क्या है, फिक्स्ड और सिंगल प्राइस है। नेक्स्ट है एंड ऑफ मिडल मैन। अब एक ही पर्सन की शॉप्स होती है अलग अलग जगह पे, तो मिडल मैन तो इसके कुछ होते ही नहीं है। कलेक्टिव एडवर्टाइजमेंट, अब ये नहीं है कि अब जो मतलब हरियाणा में है वो अलग एडवर्टाइजमेंट कराएगा, जो कहीं और है या फिर किसी और स्टेट में या किसी और डिस्ट्रिक्ट में है वो अलग अलग नहीं, जो उसका हेड ऑफिस है वो सेम मतलब एडवर्टीजमेंट जो है वो करवाता है। ये नहीं है कि हरियाणा वाले अलग करवाएंगे, पंजाब वाले अलग करवाएंगे, जम्मू कश्मीर वाले अलग करवाएंगे, उत्तराखंड वाले कहीं अलग, ऐसा नहीं होता। नेक्स्ट है गुडविल इन पब्लिक। अब पब्लिक जो है, पब्लिक में इसकी गुडविल अच्छी होती है क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ भी सारी जगह एक ही प्राइस है, एक ही क्वालिटी है, तो जनता का इसमें विश्वास और बढ़ जाता है। नेक्स्ट है near to the customer, customer के पास ही होती है, इनकी शॉप्स ऐसी जगह पे होती है कि जहाँ पे सबको ही आसानी से पहुंच जाए। नेक्स्ट है इजी टू रिकॉग्नाइज। अब मैंने बताया ना कि इनकी बाहर से भी बिल्डिंग की लुक भी एक तरीके की दिखाई देती है, तो आसानी से पहचानी जा सकती है। नेक्स्ट इसकी डीमेरिट्स, काफी अमाउंट आपको कैपिटल में इन्वेस्ट करनी पड़ती है, क्रेडिट की इसमें कोई फैसिलिटी नहीं मिलती कि आप उधार में कोई सामान खरीदोगे, आपकी कोई होम डिलीवरी फैसिलिटी नहीं है, और heavy loss due to changes, change in demands. अगर मान लो डिमांड चेंज होगी ना तो जितना भी आपने प्रोडक्शन का रखा है वो आपका रखा का रखा ही रह जाएगा, वो कोई नहीं खरीदेगा। डिमांड अगर चेंज हो जाती है तो ये लॉस हो सकता है हमें। नेक्स्ट है consumercooperativestore. Consumercooperativestore में क्या होता है कि इसमें ना मिडल मैन को हम हटा देते हैं, सीधा जो है जो मैन्युफैक्चरर से हम सामान खरीद लेते हैं, एक कमेटी बना लेते हैं, एक मेंबर्स जो है मिलके वो क्या करते हैं वहां पे अपना सामान रख लेते हैं। जब भी किसी कस्टमर को जरूरत होती है तो वो उसको सामान दे देते हैं और वो उसको पेमेंट हो जाती है। अब इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है, with the establishment the middle man come to an end. इसके अंदर जो है अगर ये consumercooperativestore बन जाता है, ये अपने स्टोर में ही सारा सामान मेंटेन करके रखते हैं, तो मिडल मैन तो मतलब टाटा बाय बाय उसको, मतलब वो वहां से खत्म। नेक्स्ट है in this the sale in in cash, मतलब कि जो सेल होती है वो कैश में होती है। Any member can leave the membership at any time. अब इसमें जो है जो भी जितने भी मेंबर होते हैं वो मेंबरशिप लेके रखते हैं कि हमें इसका मेंबर बनना है, तो इसकी मेंबरशिप अगर जब कोई छोड़ना चाहे तो वो छोड़ सकता है। Profit is distributed among the members, जितना भी प्रॉफिट होता है वो सारा बांट दिया जाता है इसके मेंबर के बीच में। It is setup and operated by the users, जिसके यूजर्स है उसी के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। मेरिट्स, कंज्यूमर को अब देखो कि इसके अंदर जो है मिडल मैन नहीं होते तो इसलिए वो अपना प्रॉफिट तो एड ऑन करते नहीं, तो इसीलिए इनको कम प्राइजेस पे कंज्यूमर को सामान मिल जाता है। इंटरमीडिएरीज जो है एलिमिनेट हो जाते हैं, यानी कि खत्म हो जाते हैं। The feeling of mutual cooperation is born, यानी कि अब म्यूचुअल कोऑपरेशन की भावना पैदा होती है, कि सहयोग की भावना पैदा होती है। किस तरीके से होती है कि उनको लगता है कि हाँ भी हम साथ में काम कर रहे हैं। नेक्स्ट है no need to spend on advertisement expenditure. अब एडवर्टाइजमेंट पे खर्च करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इनके मेंबर ही बहुत होते हैं, आगे उनका लिंक बहुत होता है। नेक्स्ट इसके डिमेरिट्स क्या है, more losses have to be incurred in time of recession. जब मंदी का टाइम पीरियड होता है तो इनको काफी लॉसेस का सामना करना पड़ सकता है। Due to the large number of member the feeling of cooperation ends. अब बहुत ज्यादा मेंबर हो जाते हैं तो आपस में लड़ाई झगड़े होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, म्यूचुअल कोऑपरेशन तो दूर की बात है। Next there is a possibility of quarrel. अब रहता है कि हाँ भी जितने ज्यादा लोग होंगे लड़ाई झगड़े की संभावना उतनी ही ज्यादा होगी। अभी आपका सिर्फ एक छोटा सा टॉपिक रह गया, इतना आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लास्ट टॉपिक है हमारे इस चैप्टर का automaticvendingmachine. अब automaticvendingmachine का जो है शॉर्ट फॉर्म उसकी एवीएम है। इसके अंदर क्या होता है कि जो हमारे कस्टमर है उसको ये नहीं है कि किसी एम्प्लॉय के पास जाना पड़ेगा कि मेरे को ये सामान चाहिए। एक मशीन होती है और उस मशीन के अंदर आपको टोकन डालना होता है और जो भी आपको सामान चाहिए वो उस मशीन से बाहर निकल आता है। ठीक है, अब जैसे कि आपको कोई कोल्ड ड्रिंक चाहिए, ठीक है, तो वो उसमें से अगर आपने उसमें टोकन डाला और वो जो है जो आपने जितनी भी क्वांटिटी में चाहिए आपको वो सामान आपको अवेलेबल हो जाएगा। जितने भी आपने टोकन की जितनी भी अमाउंट होगी वो उस हिसाब से उसकी क्वांटिटी बाहर आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट इसकी एडवांटेजेस। अब इसकी सेल जो है वो पॉसिबल रहती है, हर टाइम पे आप इसको सेल कर सकते हो क्योंकि मशीन है, एम्प्लॉय तो चलो 12-13 घंटे के बाद छुट्टी करके चला भी जाए, अब ये तो मशीन तो वही रहती है। अब ये ज़्यादातर जो है वो काफ़ी बड़ी बड़ी सिटीज़ में ये वाली जो है ज़्यादा पॉपुलर है, ये चीज़ें इस तरीके की मशीन बड़ी बड़ी सिटीज़ में पाई जाती हैं। अब नो सेल्स स्टाफ रिक्वायर्ड, कि यहाँ भी कोई सेल्समैन की ज़रूरत नहीं है। रिसिप्ट ऑफ फ्रेश आइटम्स, अब नई नई जो फ्रेश आइटम्स हैं वो आपको मिलती रहती है। No difficulty in operating the machine, कोई डिफिकल्टी इसमें आती ही नहीं है क्योंकि आपको टोकन डालना है, आपको सामान आपको मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है इसकी लिमिटेशन, एक्सपेंसिव सेल प्रोसेस, कि काफ़ी मशीन को सेटअप कराने में काफ़ी खर्चा आ जाता है। More expenditure on repair and maintenance, कि अगर आप इसको अगर ये ख़राब हो जाए मशीन तो इसकी रिपेयर पे भी आपको खर्चा करना पड़ता है। Requirement of coins of the same size, अब जितना उसके अंदर साइज है उसका तो उतने लेवल के आपको उतने ही साइज के आपको कॉइन्स की ज़रूरत होती है जितने की उस मशीन में डल जाए। ठीक है, तभी आपको वो क्वांटिटी मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो पूरा चैप्टर नंबर 24 है यहीं पे कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट टॉपिक के साथ एंड नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.